अस्सलाम वालेकुम, my name is FAZAL WAHAB, you are watching my YouTube channel. हम एक्सरसाइज जो है चैप्टर नंबर वन MEASUREMENT के क्वेश्चंस कर रहे हैं, NUMERICAL सॉल्व कर रहे हैं। ये प्रॉब्लम नंबर 1.8 है। The speed of the speed v of sound waves through a medium may be assumed to depend on number एक किस चीज़ के ऊपर, डेंसिटी ऑफ द मीडियम के ऊपर, यानी जो स्पीड ऑफ साउंड है वो किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, नंबर एक medium of the density of the medium के ऊपर, यानी वाटर के अंदर है वो, किसी दूसरे हवा के अंदर है, एयर के अंदर है, किस चीज़ के अंदर है। तो speed of sound depends on the density of that medium. And number six, the modulus of elasticity. ये modulus of elasticity stress to the strain ratio होती है, stress to ratio, stress to the strain. तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी के ऊपर डिपेंड कर लेता है। वो कह रहे हैं कि deduce by the method of dimension the formula for the speed of sound. यहाँ पे स्पीड ऑफ साउंड के लिए हम फार्मूला निकालते हैं। तो ये चीज़ जहन में रख लीजिएगा कि जब भी हमें कोई फार्मूला मालूम करना होता है किसी भी चीज़ के लिए, डायमेंशंस के ज़रिए हमें अगर फार्मूला निकालना है तो उसके लिए जो चीज़ इंपॉर्टेंट है आपको पहले से पता होना चाहिए कि उसका फार्मूला किन किन चीज़ों के ऊपर डिपेंड कर लेता है। मैं इससे हट के मिसाल के तौर पे हमने एक एग्जांपल किया था टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम, ठीक है। तो उसमें हमें ये पहले पता होना चाहिए कि अगर हम we are going to find out the time period for the pendulum, so we need to know the time period of pendulum, time period of pendulum depends upon which factors. मिसाल के तौर पे मास के ऊपर डिपेंड करता है, लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के ऊपर डिपेंड कर लेता है, ग्रेविटी के ऊपर डिपेंड कर लेता है, ठीक है। ठीक है, तो ये चार चीज़ें हैं जिसके ऊपर time period of a pendulum depend कर लेता है, मास, लेंथ, ग्रेविटी और एंगल, ठीक है, ये चार चीज़ों के ऊपर डिपेंड कर लेता है। तो फिर हम उस चीज़ से फिर हम टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम मालूम कर लेते हैं। ऑलरेडी वो हम कर चुके हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसको देख लीजिएगा। बिल्कुल सेम मेथड हम स्पीड ऑफ साउंड के लिए निकाल लेते हैं कि भाई स्पीड ऑफ साउंड डिपेंड कर लेता है किन चीज़ों के ऊपर, ठीक है। स्पीड ऑफ साउंड जो है जिन चीज़ों पे वो डिपेंड कर लेता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यहाँ पे वो गिवन है, एक डेंसिटी के ऊपर डिपेंड कर लेता है और एक जो है वो इलास्टिसिटी के ऊपर डिपेंड कर लेता है, दो चीज़ों के ऊपर डिपेंड कर लेता है, ठीक है। अब इन दोनों चीज़ों से हम क्या कर लेते हैं कि फार्मूला निकाल लेते हैं। अब हम इसको यूँ लिखेंगे कि वी, अच्छा हम क्या करेंगे यहाँ पे इसके एक्सपोनेंट्स क्या आ रहे हैं, ये हमें असल में इस फार्मूले के अंदर मालूम करना होता है। तो जब भी आपको, जैसे मैं टाइम पीरियड का लिख लेता हूँ, टाइम पीरियड का जो फार्मूला होगा वो लेंथ के ऊपर डिपेंड कर लेता है, वो आ, मास के ऊपर डिपेंड कर लेता है, वो ग्रेविटी के ऊपर डिपेंड कर लेता है, वो थीटा के ऊपर डिपेंड कर लेता है, ठीक है। तो इसके लिए हम जो एक्सपोनेंट लगाएंगे, इसके लिए ए लगाएंगे, इसके लिए बी लगाएंगे, इसके लिए सी लगाएंगे, इसके लिए डी लगाएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो सेम हम मेथड यहाँ पे अप्लाई करते हैं। उसके लिए हम ए लगाएंगे, इसके लिए हम क्या लगा देते हैं, एक्सपोनेंट बी लगा देते हैं, क्योंकि हमें मालूम नहीं है, ठीक है। तो वो हम मालूम करेंगे। ओके, तो ये मैं हटा देता हूँ। इस तरह से मेरे पास आ जाएगा। इक्वलिटी को ख़त्म करने के लिए, सॉरी प्रोपोर्शनलिटी को हम इक्वलिटी लगा देते हैं। इक्वलिटी को ख़त्म करने से एक कांस्टेंट आएगा यहाँ पे, ठीक है। We don't know यहाँ पे कि वो कांस्टेंट क्या है, लेकिन हमारे पास एक कांस्टेंट आएगा। डेंसिटी के लिए ए और मॉडुलस के लिए हमारे पास बी आ जाएगा, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी के लिए बी आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं कि इनके डायमेंशंस हम निकाल लेते हैं कि इनके हमारे पास जो डायमेंशंस आएंगे वो हमारे पास क्या आ जाएंगे, ठीक है। तो dimension of left hand side पहले सॉल्व कर लेते हैं। हम उसको पहले ही डायमेंशन ऑफ we जो है, यानी जो स्पीड है इसकी हमारे पास आ जाएगी, इसकी वी के लिए एल टी माइनस वन, ये पहले से हमें पता है कि डायमेंशन के लिए एल टी माइनस वन। अब हम क्या करते हैं कि डेंसिटी ऑफ इलास्टिसिटी इन दोनों को ले लेते हैं, ठीक है। अब dimension of density, dimension of density जो है, बल्कि मैं इसको डेंसिटी लिख दीजिएगा शायद, डेंसिटी ये वाले इज इक्वल टू, डेंसिटी का फार्मूला क्या होता है पहले उसको अंडरस्टैंड करें। डेंसिटी का फार्मूला है मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है, ये फार्मूला है। तो मास के लिए जो डायमेंशन है वो कैपिटल एम है और वॉल्यूम के लिए जो डायमेंशन है वो एल क्यूब है, ठीक है। तो इस तरह से डेंसिटी के लिए एम और एल क्यूब ऊपर जाके माइनस थ्री, ये डेंसिटी के लिए हमारे पास क्या आ जाएगा, आ, इसके डायमेंशंस आ जाएंगे डेंसिटी के एम एल, ये ऊपर माइनस, नीचे प्लस थ्री, ऊपर जाके माइनस थ्री। तो dimension of density is M L minus three, M L minus three, ठीक है। M is the capital which for which is the dimension for the mass, ठीक है, and L cube is the dimension for the volume. जब हम उसको ऊपर लेके जाएंगे तो माइनस थ्री हो जाएगा। इस तरह से हम डायमेंशन ऑफ इलास्टिसिटी निकाल लेते हैं।
Dimension of elasticity, modulus of elasticity, sorry, of elasticity, elasticity. अब ज़रा इलास्टिसिटी को भी समझ लीजिएगा। इलास्टिसिटी का जो फार्मूला है, जो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, वो ratio to the stress upon strain है। यानी इसका फार्मूला क्या है? स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, ये फार्मूला है। स्ट्रेस का फार्मूला होता है force upon area, force upon area, ये स्ट्रेस का हो गया, ये डिवाइडेड बाय स्ट्रेन का है length upon change in length, आपके पास ये फार्मूला, ठीक है। तो अच्छा, इनका तो आपस में ख़त्म ही हो जाएगा, ठीक है, इसलिए कि ये भी लेंथ है, ये भी लेंथ है, तो दोनों का ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इसका ज़ाहिर हो जाएगा जो आपके पास इलास्टिसिटी का हो जाएगा। फोर्स का फार्मूला है F is equal to M A, पहले हम कर चुके हैं एम ए, यानी मास, मास के लिए एम हो जाएगा। देखिए F is equal to M A होता है, तो एम मास के लिए एम हो जाएगा और L T minus two acceleration के लिए हो जाएगा। F is equal to M A, M A, तो मास के लिए क्या आ जाएगा, कैपिटल एम आ जाएगा, ठीक है, इसको आप यू लिख दीजिएगा, और एक्सेलरेशन के लिए एल टी माइनस टू हो जाएगा, ठीक है, फोर्स के लिए अपॉन, अच्छा एरिया के लिए एल स्क्वायर हो जाएगा, एल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो इलास्टिसिटी का जो बनेगा हमारे पास, इलास्टिसिटी का जो आ जाएगा वो एम, ये एल है और ये एल स्क्वायर, एक इसके साथ ऊपर जाके ये एल और एल माइनस टू, ये टी माइनस टू पूरा ये, ठीक है। तो इससे आ जाएगा ये M L minus one minus two plus one is minus one और टी इज माइनस टू। तो इलास्टिसिटी के हमारे पास M L minus one T minus two, ये ऑलरेडी आपके पास होगा, अगर आपको ये समझ नहीं आएगा तो फिर आप उसको लिख सकते हैं। मैं सिर्फ इसकी वैल्यू यहाँ पे लिख लेता हूँ, M L minus one T minus two, ठीक है। तो ये तो हमारे पास जो है इलास्टिसिटी का। अब इन तीनों को हम क्या करते हैं, इस फॉर्मूले के अंदर लगा देते हैं, इन तीनों को इस फॉर्मूले के अंदर, ठीक है। तो हमारे पास आ जाएगा v के लिए, मैं एक दफ़ा लिख लूँ, v is equal to constant और ये डेंसिटी की ए और मॉडुलस की बी, ठीक है। ओके, अब हम क्या कर लेते हैं कि v के लिए L T minus one, L T minus one, ये वाला v के लिए L T minus one, density ये मास कांस्टेंट अपनी जगह पे आ जाएगा, ये फार्मूले भी फार्मूले के अंदर भी आएगा कांस्टेंट, और जो डेंसिटी है एम एल माइनस थ्री आ जाएगा, एम एल माइनस थ्री ये डेंसिटी के लिए हो जाएगा, और जो मॉडुलस है उसके लिए M L minus one T minus two, modulus के लिए M L minus one T minus two, ये हमारे पास इसकी वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है। ये क्वेश्चन अच्छा खासा लेंथी है, इसमें फर्दर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये L T minus one constant, constant और M multiplied by M as M square हो जाएगा, M square, L minus three L minus one is L minus four और टी माइनस टू, ठीक है। ये हमारे पास dimensions आ जाएगी। अब ज़रा इस पर क्या करते हैं, हम कंपैरिजन करते हैं, ठीक है। एल की वैल्यू वन है, एल की वैल्यू माइनस फोर है, तो हम इनको आपस में कंपेयर कर दें। अच्छा एक मिनट, चीज़ सॉरी, जो चीज़ मैं लगाना भूल गया, यहाँ पे ए आ रहा है, यहाँ पे बी आ रहा है, ठीक है। तो इसको फर्दर ए और बी के फॉर्म में कन्वर्ट कर दें। एम की ए आ जाएगा, एम की ए, एल की minus three A, minus three A, M की बी, ये एम की बी, एल की माइनस बी और टी की minus two B, minus two B, ये इस तरह से आपके पास आ जाएगा, ठीक है। अब हम आ, इसको यूँ कर लेते हैं कि L T minus one minus one is equal to constant, constant M A multi और एम बी आपस में ये एम की ए प्लस बी मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो ये आपस में प्लस हो जाएंगे, एम की ए प्लस बी हो जाएगा, एल की माइनस थ्री ए और माइनस बी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये भी मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो उनके पावर्स आपस में ऐड हो जाएंगी, एल की माइनस थ्री ए और माइनस बी हो जाएगा। इस तरह से टी की माइनस टू बी हो जाएगा, टी की माइनस टू बी, ये इस तरीके से हमारे पास ये वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है।
एल की माइनस टू बी, ठीक है। अब आप क्या कीजिएगा, कंपेयर कीजिएगा, एल की वन और minus three A minus B हो जाएगा। तो हमारे पास माइनस थ्री ए एक्सपोनेंट को कंपेयर कीजिए, minus three A minus minus three A minus B is equal to L की पावर क्या है, वन है, इज इक्वल टू वन, ये एक ही इक्वेशन हो जाएगी। इसमें हम ये कर सकते हैं कि अगर हम अभी से मिसाल के तौर पे अगर चाहें तो माइनस बी को हम उधर ले जाएं और माइनस वन को इधर लेकर आएँ तो बी उधर चला जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये वन इधर आके माइनस हो जाएगा, तो माइनस थ्री ए और माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। ये भी उधर जाके प्लस हो जाएगा तो बी आ जाएगा और ये वन इधर आके माइनस वन हो जाएगा, तो minus three A minus one, आपके पास बी की वैल्यू आ गई है, जाके फर्दर हम उसको सॉल्व करेंगे। एम की वैल्यू जो हमारे पास आ रही है, एम हमारे पास आ रहा है A plus B, A plus B is equal to, यहाँ पे कोई एम नहीं है तो एम की पावर हम ज़ीरो ले लेंगे, ठीक है। तो A is equal to minus B हो जाएगा, ठीक है, या B is equal to, B is equal to ये ए उधर जाके माइनस ए, ठीक है, तो ये बी ओके। अब इस तरह से हम ये बी की वैल्यू माइनस ए रखें, हम उसमें से ये वैल्यू निकाल सकते हैं। लेकिन एक और चीज़ भी हम उसको कंपेयर कर देंगे। ओके, ये इक्वेशन वन है, आ, ये इक्वेशन वन है और इसको हम इक्वेशन टू कर दें, ठीक है। Put the value of B minus A in this equation, हम इसको इधर लेकर लेते हैं, ये minus A is equal to minus three A minus one, three A minus three A, तो माइनस थ्री ए इधर आके प्लस थ्री ए, तो three A minus A is equal to minus one, three A minus A is two A is equal to minus one, A is equal to minus one upon two. A की वैल्यू हमारे पास इस तरीके से आ चुकी है, ठीक है। अब हम करेंगे बी की वैल्यू निकालेंगे। एक और इक्वेशन है, वो कौन सी इक्वेशन है, टी की minus two B is equal to zero हो जाएगी। यहाँ पे कोई हमारे पास कोई चीज़ ही नहीं है, तो टी की minus two B, sorry minus two B जो टी की वैल्यू है इज इक्वल टू, यहाँ पे कोई बी नहीं है तो इसलिए एम टी नहीं है हमारे पास, तो सॉरी माइनस वन है, माइनस वन है, टी की minus two B is equal to minus one हो जाएगा, ठीक है। ये माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगा, two B is equal to one, B is equal to one upon two. तो हमारे पास बी की वैल्यू आ चुकी है, ए की वैल्यू आ चुकी है। अब ये बी की वैल्यू और ए की वैल्यू इस इक्वेशन के अंदर हम डाल देंगे और हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। ये मैं मिटा रहा हूँ क्वेश्चन क्योंकि ये जो स्टेप मैं आगे कर रहा हूँ ये इसके बाद होगा, लेकिन चूंकि हमारे पास जगह नहीं है तो ये जगह मैं ये मैं मिटा रहा हूँ और इसके अंदर मैं जो आगे स्टेप है वो मैं कर रहा हूँ, ठीक है। आ, क्योंकि हमारे पास इस क्वेश्चन को मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, क्वेश्चन मैं मिटा देता हूँ, यहाँ पे कर लेता हूँ, तो मैं इसको इधर ही कंटिन्यू हम कर लेते हैं। हमारे पास क्वेश्चन है V is equal to constant, V is equal to constant, constant density की वैल्यू ए है और मॉडुलस की वैल्यू बी है, ठीक है। अब ये वैल्यूज ए और बी की वैल्यू लगा दें, V is equal to constant, constant density की वैल्यू जो ए हमने निकाली वो माइनस वन अपॉइंट टू है, डेंसिटी की value minus one upon two, और इलास्टिसिटी की वैल्यू जो हमारे पास है वो बी है। देखिए इलास्टिसिटी के हुआ जो फार्मूला है वो बी आ रहा है, तो बी की value one upon two, one upon two डाल देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से वी की वैल्यू हो जाएगी कांस्टेंट, कांस्टेंट, ये डेंसिटी दोनों अंडर रूट के अंदर आ जाएंगे क्योंकि ये भी वन अपॉइंट टू है, ये भी वन अपॉइंट टू, लेकिन ये नीचे चूंकि माइनस वन अपॉइंट टू है तो ये नीचे ये ई अपॉन, अगर मैं इसको यूँ लिख दूँ, चले ये अंडर रूट ई ये वाला क्योंकि प्लस वन अपॉइंट टू है, और ये नीचे जाके अंडर रूट डेंसिटी, ठीक है, इस तरह से, क्योंकि ये प्लस वन अपॉइंट टू है तो ऊपर अंडर रूट आ जाएगा, वन अपॉइंट टू की वैल्यू अंडर रूट होती है और इसकी value minus one upon two, तो इसकी वैल्यू भी अंडर रूट है लेकिन ये नीचे जाके अंडर रूट हो जाएगा। तो V is equal to constant, constant, इन दोनों को E upon density under root, ये हमारे पास इसका फाइनली फार्मूला आ जाएगा और इसका हमारे पास ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल है, अगेन मैं थोड़ा सा शॉर्टली बता देता हूँ किस तरीके से सॉल्व करना है। सबसे पहले दोनों चीज़ें आपको पता होना चाहिए कि जिस चीज़ का फार्मूला निकालने जा रहे हैं उस वो किन किन चीज़ों पर डिपेंड कर लेता है, आपको पहले से पता होना चाहिए। मैं स्पीड ऑफ साउंड निकाल रहा हूँ, वो डिपेंड कर लेता है इलास्टिसिटी के ऊपर और डेंसिटी के ऊपर, density of the, uh, the medium and elasticity of the medium. तो मैं जनरली फार्मूला लिख दूंगा V directly proportional to density की power A, we don't know कि पावर ए क्या है, वही हम निकालेंगे, सबसे मुश्किल चीज़ वही है उसके अंदर। और इलास्टिसिटी की पावर भी अपनी तरफ से सी डी डाल दे, पी क्यू डाल दे, कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं है। ए बी ज़रूरी नहीं है, A B C D E F G H कोई भी चीज़ डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, ठीक है। फिर प्रोपोर्शनलिटी को ख़त्म करने के लिए हम कांस्टेंट इक्वलिटी में कन्वर्ट करते हैं, तो we is equal to, फिर हम कांस्टेंट लगाते हैं और चीज़ बाकी वही आ जाएगी। अब असल में लेफ्ट हैंड साइड पे क्या डायमेंशन है वी की हमने निकालना है, वो इधर ही लगाना है। वी की dimension L T minus one. फिर हम डेंसिटी की डायमेंशन है जो मेथड मैंने बता दिया, वो डेंसिटी की डायमेंशन निकाल देंगे। डेंसिटी का फार्मूला लिख देंगे, मास अपान वॉल्यूम, फिर मास का डायमेंशन वॉल्यूम का डायमेंशन लगा देंगे, वो डेंसिटी का डायमेंशन आ जाएंगे। इस तरह से इलास्टिसिटी के डायमेंशन, इलास्टिसिटी का फार्मूला लगा देंगे और इस तरह से फिर उसके जो डायमेंशंस बनेंगे वो लिख देंगे। फिर वो डायमेंशन हमारे पास जैसे स्पीड के लिए एल टी माइनस वन, इसके लिए डेंसिटी के लिए एम एल माइनस थ्री और इलास्टिसिटी के लिए M L minus one T minus two हमारे पास आ रहा है और एग्जैक्टली इसी फार्मूले के अंदर हम उसको डाल देंगे, ठीक है। लेकिन ये उसकी ये शक्ल लिख देंगे, ये डायमेंशंस के फॉर्म में लिख देंगे। वी के लिए एल टी माइनस वन, इस तरह से जो कांस्टेंट है वो अपनी जगह पे वैसे ही आ जाएगा। डेंसिटी के लिए एम एल माइनस थ्री और इलास्टिसिटी के लिए M L minus one T minus two और इसके जगह हम पावर लगा देंगे बी, बी लगा देंगे, ठीक है। फिर हम उसको इस तरीके से सॉल्व कर देंगे। फाइनली हम एम के एक्सपोनेंट्स को कंपेयर कर देंगे, तो एम का कोई एक्सपोनेंट पहले इसको लेफ्ट राइट हैंड साइड पे सॉल्व कर देंगे। हमने सॉल्व किया फाइनली और एम के जो एक्सपोनेंट्स राइट हैंड साइड पे ए प्लस बी आ रहा है, यहाँ पे कोई एम नहीं है तो इसकी जो इसका जो इसकी जो पावर होगी वो ज़ीरो होगी। हम A plus B is equal to zero कर देंगे। इस तरह से एल की हम निकाल लेंगे, minus three A minus B आ रहा है, लेफ्ट हैंड साइड पे वन आ रहा है, तो माइनस थ्री ए जो minus three A minus B is equal to one कर देंगे। इस तरह से हम उसको सॉल्व कर देंगे। A plus B is equal to zero, इन दोनों से हमने बी की value is equal to minus one minus A लगा दिया। ये बी की वैल्यू माइनस ए हमने इस इक्वेशन के अंदर यहाँ पे लगा दिया, माइनस ए इस इक्वेशन के अंदर बी की जगह वैल्यू माइनस ए लगा दी, सॉल्व किया, ए की value minus one upon two आ गई। इस तरह से टी का जो माइनस टू बी है that is equal to T की पावर माइनस वन, तो minus two B is equal to minus one, minus two B is equal to minus one, minus minus cancel, B की वैल्यू वन अपॉइंट टू आ गई। अब जब हमारे पास ए की वैल्यू आ गई है बी, ये पूरा जो प्रोसेस हमने किया हमें ए और बी की वैल्यू निकालने के लिए किया, जितना कुछ हमने किया ये सब पूरा प्रोसेस हमें चाहिए था ए की वैल्यू और बी की वैल्यू। अब इसी फार्मूले के अंदर जो ए है और बी है इसकी वैल्यू डाल देंगे और हमारे पास फार्मूला आ जाएगा। इसी फार्मूले के अंदर ए और बी की वैल्यू हमने डाल दी, सॉल्व किया और हमारे पास फार्मूला आ गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है और थोड़ा सा डिफिकल्ट भी होते हैं, ठीक है। बाकी इंशाल्लाह क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 1.9, 1.2 दो, दो क्वेश्चन रहते हैं, नेक्स्ट वीडियो के अंदर इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि उसको हम सॉल्व कर देंगे। आज के लिए बस इतना ही।